रस्सी जल गई पर बल नहीं गया, ये कहावत इस वक्त अतीक अहमद पर सटीक बैठती है। यूपी पुलिस अतीक को खींच कर ला रही है, लेकिन फिर भी अतीक पुलिस पर आंखें तरेर रहा है, आंखें दिखा रहा है, ये दिखाता है उसकी बौखलाहट को। अतीक इस कदर बौखलाया हुआ है कि वो समझ नहीं पा रहा कि उसे आखिर करना क्या है, लेकिन जल्द ही उसकी ये अकड़ धरी की धरी रह जाएगी। अतीक को समझ जाना चाहिए कि उसकी ये अकड़ अब किसी काम की नहीं। इन आंखों से और इस अकड़ से वो अब किसी को नहीं डरा सकता और ना ही कोई डरने वाला है। अतीक को समझ जाना चाहिए कि उसकी दादागिरी की अब कोई कीमत नहीं रह गई। उसका जो रसूख था वो अब मिट्टी में मिल चुका है, क्योंकि योगी ने ठान लिया है कि मिट्टी में तो मिलाकर रहना है। नमस्कार, NMF news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Abhishek Pundir. गुजरात की जेल में जिस वक्त यूपी पुलिस कोर्ट का आदेश लेकर पहुंची, उस वक्त कोई समझ नहीं पाया कि यह हुआ क्या। हर कोई इस ऑपरेशन से बेखबर था, लेकिन साबरमती जेल के जेलर की मेज पर जैसे ही यूपी पुलिस के अभिषेक भारती ने कोर्ट का आदेश रखा, अतीक की सांसें फूलने लगी थी। कोर्ट के सामने गिड़गिड़ा रहे अतीक को कोर्ट के आदेश को मानना पड़ा और जिस यूपी पुलिस के साथ आने से वो इनकार करता रहा, उसके साथ उसे चलना पड़ा। हालांकि कागजी कार्रवाई में लंबा वक्त लगा और यह वक्त था करीब सात घंटों का। यूपी पुलिस जब 40 सदस्यों के साथ जेल पहुंची तो हर कोई सन्न था, हैरान था। हर कोई सोच रहा था कि यूपी पुलिस उस साबरमती जेल में क्यों आई है जहां माफिया अतीक अहमद बंद है। लेकिन कोर्ट का आदेश पढ़ते ही सारी तस्वीर साफ हो गई। उसके बाद दिन भर चली कागजी कार्रवाई के बाद यूपी एसटीएफ की टीम करीब पौने छह बजे अतीक को लेकर रवाना हो गई। चार साल से साबरमती की जेल में बंद अतीक अब लोगों के सामने था। जेल से निकले अतीक काला कुर्ता और सफेद पगड़ी बांधे था। मूंछों पर ताव कम नहीं था, लेकिन चेहरे पर मौत का खौफ साफ दिख रहा था। चेहरे पर वो डर दिख रहा था जिस डर को वो कभी सामने वालों की आंखों में देखना पसंद करता था। वो खौफ कल अतीक की आंखों में था। तभी उसने वैन में बैठते वक्त मीडिया के सामने कहा कि कोर्ट के कंधे पर बंदूक रखकर यूपी पुलिस उसे मारना चाहती है। लेकिन यह घटना उस वक्त की है जब अतीक जेल के गेट से बाहर निकला। भारी भीड़ थी, पुलिस थी, जेल के अधिकारी थे और तमाम मीडिया कर्मी मौजूद थे। पुलिस के जवान उसे संभालते हुए वैन तक ले जा रहे थे। भीड़ काफी थी तो अतीक धक्के खाता हुआ वैन तक पहुंच रहा था। इन धक्कों से अतीक बौखला उठा और पुलिसकर्मी की तरफ आंखें तैरने लगा, लेकिन पुलिस वाले ने भी उसे उसकी भाषा में जवाब दिया, क्योंकि सूबे के मुखिया का आदेश है कि जो जिस भाषा में समझेगा उसे उसी भाषा में समझाया जाएगा। तमाम मुकदमों में आरोपी और करीब 2000 करोड़ की काली कमाई को कुर्क करवा चुका अतीक की अकड़ देखने लायक थी। आपको बता दूं कि देश के सबसे बड़े सूबे की सत्ता संभालने के बाद से योगी आदित्यनाथ की सरकार ने राज्य के माफिया नेताओं के खिलाफ अपने अभियान में अतीक अहमद को भी लपेटे में लिया था। गुजरात की साबरमती जेल में बंद अतीक की अवैध संपत्तियों पर यूपी पुलिस लगातार बुलडोजर चला रही है। इतना ही नहीं, उसके करीबियों पर जैसे शामत आई हुई है और हर रोज कुर्क होती संपत्तियों में बाहुबल से बनाया गया अतीक का साम्राज्य दिन ब दिन जमींदोज हो रहा है। अभी तक 2000 करोड़ से ज्यादा की माफिया की संपत्ति को प्रशासन कुर्क कर चुका है। हाल ही में अतीक के करीबी की 300 बीघा में फैली अहमद सिटी को भी प्रशासन ने जमींदोज कर दिया। बीते दो तीन सालों से अतीक के खिलाफ अभियान लगातार जारी है। प्रयागराज और कौशाम्बी में अतीक की कई संपत्तियों को प्रशासन ने या तो कुर्क कर लिया या फिर उन पर बुलडोजर चला दिया। इतना ही नहीं, उसके करीबी भी पुलिस की रडार पर हैं और चुन चुनकर उनके अवैध तरीकों से कमाई गई संपत्तियों को प्रशासन नेस्तानाबूद कर रहा है। इतना सब होने के बाद यूपी से बहुत दूर गुजरात की जेल में बंद अतीक अपने साम्राज्य को ढहते हुए देखने को मजबूर है। अगर आपको इसकी हिस्ट्री के बारे में बताऊं तो यूपी में बाहुबल और खौफ का पर्याय बन चुके अतीक पर पहला मुकदमा साल उन्नीस सौ नवासी में दर्ज हुआ था। अतीक अहमद के खिलाफ अभी तक एक सौ तिरसठ मुकदमे दर्ज हैं। इनमें हत्या का प्रयास, हत्या की साजिश, प्रॉपर्टी हड़पना, रंगदारी मांगना जैसे गंभीर अपराध शामिल हैं। अतीक इनमें से कई मामलों में बरी हो चुका है क्योंकि आज तक उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं जुटा पाई थी पुलिस। पूर्व विधायक राजू पाल की हत्या में भी अतीक आरोपी है। इसी मामले के गवाह रहे उमेश पाल को भी पिछले दिनों इस माफिया ने रास्ते से हटा दिया। इस माफिया का एक इतिहास ये भी रहा है कि जो भी इसके रास्ते में आया उसने इसे हटा दिया। उमेश पाल के मामले में भी अतीक अहमद और उसका पूरा परिवार आरोपी है। यही वो मामला है जिसकी वजह से माफिया को योगी सरकार गुजरात से खींचकर यूपी लाने में सफल हो पाई है। सिर्फ अतीक पर ही नहीं, उसका परिवार भी योगी के एक्शन से अछूता नहीं है। अतीक का भाई अशरफ बरेली जेल में बंद है, उसका छोटा बेटा अली और बड़ा बेटा उमर भी जेल में बंद है। अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन उमेश पाल हत्याकांड की मास्टरमाइंड बनाई गई है और वो तभी से फरार है। अतीक के शूटरों के साथ वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस ने उस पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया था। अतीक का तीसरे नंबर का बेटा असद उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी है और अभी तक वो फरार है। पुलिस लगातार उसकी तलाश में छापेमारी कर रही है। हिंदुस्तान के साथ साथ नेपाल में भी उसकी तलाश चल रही है, लेकिन अब तक वो नहीं मिल पाया है। उस पर पांच लाख रुपए का इनाम है। वहीं उसके दो और बेटे कथित तौर पर लापता हैं। पुलिस ने उन्हें घर से उठाया था और दावा किया था कि उन्हें बाल संरक्षण गृह में भेज दिया गया है। हालांकि पुलिस के इस दावे को शाइस्ता ने खारिज कर दिया और खुद पुलिस ने भी दोनों बेटे का पता बताने से इनकार कर दिया। अब अतीक जल्दी ही उन सड़कों पर होगा जिन पर वो कभी खौफ को अंजाम दिया करता था, उसका रसूख हुआ करता था। जिस शहर में वो शहर देखेगा कैसे यूपी पुलिस अतीक को घसीटते हुए ला रही है और कोर्ट में पेश करेगी। आप अतीक पर हो रहे एक्शन पर क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। नमस्कार।
इसमें वो इस गाड़ी में।
तू मेरे पास लेना यार। Mobile mobile mobile. भैया भैया थोड़ा डाउन। शिवांशु इधर आना।
इमरान।